यूरेनियम और थोरियम ये दोनों नाभिकिये या परमाणू उर्जा के प्रमुक स्रोत है भारत में यूरेनियम के स्रोत सीमित होने के कारण भारत को इसे आयाद करना पड़ता है पिछले कुछ वर्षों में करनाटक के तुम्मल पल्ले और भीमा नदी घाटी में इसके विपुल भंडार खोजे गए है इसी प्रकार थोरियम भी केरल के समुद्र तट पर पाया गया है भारत प्रयास कर रहा है कि उसके परमाणू सयंत्रों में थोरियम का उप्योग बढ़े क्योंकि भारत में यह खनिज विपुल मात्रा में पाया जाता है परमाणू ओर्जा के स्त्रोतों पर केंद्र सरकार का पूर्ण नियंत्रन है और इसका खनन केवल केंद्र सरकार के उपक्रम कर सकते हैं अध्योगी करण लगभग 200 साल पहले ज्यादा तर लोग खेती का काम करते थे और ज्यादा तर उद्पादन भी खेतों से ही आता था लेकिन आज दुनिया के विक्सित देशों के ज्यादा तर लोग उद्द्धयोगों में तो पाएंगे कि कवर 18 प्रतिशत खेतों से आता है और 26 प्रतिशत उद्धयोगों वर 56 प्रतिशत सेवाओं के शेतर में हो रहा है अठारवी शताब्दी में इंग्लेंड में अध्योगिक क्रांती शुरू हुई और उसके बाद धीरे धीरे पूरे विश्व में अध्योगिक उत्पादन के तरीके बदल गए जिसे अध्योगी करण के नाम से जाना जाने लगा इस उद्योगी करन के बाद से उद्पादन की प्रक्रिया में लगातार बदलाव हो रहा है उद्योगों की इस्थापना को प्रभावित करने वाले कारक आधुनिक उद्योगों की एक विशेस्ता यह है कि वे अत्यांत अस्थिर हैं और सतत अपनी जगह परिवर्तित करते रहते हैं उद्योगों के लिए जिन शेत्रों में उद्योगी करन शुरू हुआ था जहां सेक्डों कारखाने लगे थे और लाखों मजदूर बसे थे आज वे वीरान हैं क्योंकि उद्योग वहां से पलायन कर गये 1970 के दशक में भारत के प्रमुक शहरों जैसे मुंबई, दिल्ली, चेन्नाई, इंदोर आधी में विशाल कपड़ा मीलें थी 1980 के दशक में ये सब मिलें बंध हो गई और बिल्कुल नए इलाकों में छोटे छोटे पावर लूम सयंत्र इस्थापित हुए जो पहले से अधिक मात्रा में कपड़ा हुतपादन करने लगे इस तरह अमेरिका में जिन शेत्रों में विशाल मोटर गाड़ी के उद्योग लगे थे अब वहां सारे उद्योग बंध हो गए आज यह उद्योग कई छोटी कायों में बढ़ कर दुनिया के कई देशों में फैला हुआ है तो यह निर्ने किस तरह होता है कि कोई उद्योग कहां पर लगाया जाए इसके कई कारक है मगर सबसे निर्नायक सरोकार है मुनाफ़ा पुझी पतियों को किसी समय जहां कार खाने लगाने में सबसे अधिक मुनाफ़ा की अपेक्षा होगी वही वे कार खाने लगाएंगे और उसी समय तक जब तक किसी दूसरी जगह से अधिक मुनाफ़ा न मिल जाए कहा कार खाना लगाने से मुनाफ़ा अधिक मिल सकता है या कई कार को पर निर्भर होता है उत्पादन की तक्नीक, कच्चे माल के स्त्रोथ, बाजार, यातायात के साधन, राजी की अध्योगिक वक कर निती और सबसे महत्तुपूर्ण, कुशल मगर कम वितन पर काम करने वाले कामगारों की उपलब्धता अठारवी और उनिस्वी सदी में यातायात के साधन कम विक्सित थे, अत्यधिक मात्रा में लह एस्क और कोईला जैसे कच्चे माल के उप्योग के बाद कम मात्रा में लोहा या इसपात बनता था इस कारण खदानों के पास ही लोहा गलाने के उद्योग लगे ताकि कच्चा माल को दूर तक नहीं ले जाना पड़े लेकिन समय के साथ इन खदानों में उच्च कोटी का कच्चा माल मिलना बंद होने लगा और दूर दराज के शेत्रों से मंगवाना पड़ा ऐसे में पुराने इलाकों से लोहा उद्योग हटने लगे और अन्य सुविधा जनक जगों में लगाया जाने लगे जब यातायात और कच्चा माल पहुचाने के सस्ते साधन बने तो ये उद्योग ऐसी जगा पर लगने लगे जहाँ कुशल मजदूर मिले और जहाँ कम मजदूरी पर काम करने के लिए तयार थे उद्योग पतियो ने पाया कि पुराने और द्योगिक श्यत्रों में मजदूरों ने संगठितो कर अपने वेतन और अन्य सुविधाओं को बढ़ा लिया था मजदूरों के दबाव के कारण उन देशों में मजदूरों के हित के कई कानून भी बने थे जैसे किसी मजदूर को बिना मुआवजा काम से नहीं निकाला जा सकता था या मजदूरों के काम के घंटे वा नियूंतम वेतन सरकार द्वारा निर्धारित होता था अब उद्योग पति उपनिवेश और अन्य देशों में अपना उद्योग लगाने लगे जहां गरीबी के कारण लोग कम मजदूरी पर काम करने के लिए तयार हो जाते थे जहां सरकारों ने मजदूरों के हित्मे कानून नहीं बनाये थे ये इसलिए समभव हुआ क्योंकि आज यातायात और संचार तेज होने के साथ साथ बहुत सस्ता भी हो गया है उधारन के लिए दंतेवाडा से खोदा गया लव एस्क पानी के साथ घोल कर पाइप लाइन के माध्यम से बहा कर 250 किलोमीटर दूर विशाका पटनम बंदरगाह तक ले जाया जा सकता है वहाँ से लव कंकड के रूप में परिवर्तित करके निर्याद किया जाता है इसे किरंदूल विशाका पटनम स्लरी लाइन कहते हैं इसी तरह की एक पाइप लाइन ओडीशा में भी बनी हुई है कच्चा माल सामानी तोर पर उद्योगू की स्थापना कच्चे माल के इस्थानों पर की जाती है जिससे परिवहन लागत कम होती है अगर हम 100 रुपय का लोहा और उतने ही कीमत का कपास खरीदेंगे तो कौन सा अधिक वजनदार होगा आप स्वेम सोच सकते हैं लोहा, अलुमिनियम, बॉकसाइट, चुने का पत्थर, आधी भारियस्क है इससे इन उत्पादन शेत्रों से दूर अध्योगी की काई स्थापित करने पर यातायात का खर्च उत्पादन के मूले को अधिक बढ़ा देगा इसलिए इस तरह के उत्योगों की स्थापना इनके समीब की जाती है कोर्बा में अलुमिनियम का कार खाना, भिलाई में लोहा इस्पात कार खाना और दुर्ग के जामुल में सेमेंट कार खाना खदानों के पास लगाया गया है इसके विपरित कपास का भार बहुत ही कम होने के कारण कपास के परिवहन या उससे बने धागे के परिवहन में होने वाला खर्च अपेक्ष्टया कम होता है इसलिए सूती वस्त्रुद्योग बाजार के समीब लगाया जा सकता है परिवहन अब उत्पादन कई टुकडों में हो रहा है उत्पादन के कई हिस्से या कलपुर्जे आसपास के कारखानों या विभिन देशों के छोटे कारखानों में तयार होकर आते हैं और किसी एक देश में इन्हें जोड़कर पूरा किया जाता है और कमपनी द्वारा बाजार में बेच दिया जाता है इसके लिए परिवहन की जरूरत पड़ती है कच्चे माल या इन्पुट को उद्योग तक लाने एवं तयार माल को बजार तक पहुचाने का कारे परिवहन की सहायता से ही संभो होता है इस कारण उद्योगों के इस्थान निर्धारन में परिवहन की भूमी का महत्वपूर होती है परिवहन के रूप में जल, सडक, रेल और हवाई आतायात के साधनों का उप्योग किया जाता है और इनके माध्यम से कच्चे माल को उद्योग तक लाने और उत्पादित वस्तों को बजार तक ले जाने का काम किया जाता है